देवर ने भावी की करीब बड़ी ही बेरहमी से हत्या पती महीला को इलाज के लिए अस्पतार लेकर पहुचा खून से लत्पत हुए पती और रिष्टदार के कपड़े उत्तर परदेश के मुरदबाद जनपत के कटगर थाना इलाके में उस समय हड़कप मच गया जब देवर ने अपनी भावी के उपर चाकू से अंगिनत वार कर दिये हैं मौके पर ही भावी तराना की मौत हो गई सुचना मिलती ही मौके पर पुलिस पहुच गई जहां डाक्टरों ने महीला को मिरत गोशित कर दिया पुलिस द्वारा शव का पंजनामा करवा कर पोस्ट मार्टम को भिजवा दिया है वही मामली की तफ्तीश में जुट गई है आरोपी देवर इम्रान को मौके पर से हिरासत मिले कर पूछता शुरू कर दी है मुरदबार जनपत के कटगर थाना इलाके के खान सहाब वाले फाटक में उस समय हड़कप मजगया जब देवर द्वारा अपनी ही भावी के उपर सबजी काटने वाले चाकू से पेट पर अंगिनत वार कर दिये हैं महिला की अवाज सुनकर परिवार वालों में हड़कप मजगया आनन फानन में परिवार के लोग घर की पहली मंजिल पर पहुटे तो सब के होश उड़ गए देवर द्वारा अपनी ही सगी भावी को उपर सबजी काटने वाले चाकू से अंगिनत वार किये थे जिसमें महिला की मौके पर ही मौत हो गई सुचना मिलती ही परिवार वालों में कोहरा मजगया आनन फानन में मिर्तक के पती परवेश मौके पर पहुटे और अपनी पतनी तराना को इलाज के लिए जिलास्वताल लेकर भागे जिसमें परवेश और उसके साती के कपड़े पूरे खून में रंगे हैं। अस्पताल में डॉक्टर द्वारा महीला को मिरत घोशित कर दिया। वही सुचना पर पहुची पुलिस ने मिरतक महीला के शब का पंचनामा करके पोस्मार्टम को भेजा। हत्यारे को मौके पड़ से हिरासत मिले लिया और पुलिस द्वारा हत्या आरोपी से घटना के बारे में तप्ती शुरू कर दी है। वही जब मिर्तिका के पती परवेश से घटना के बारे में जानकारी करना चाही तो परवेश द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया, उसके सगे भाई ने उसके पतनी की बड़ी बेरहमी से हत्या की है, मिर्तक महीला की तीन मासूम बेटियां और एक बेटा है जो अभी स समय छोटे छोटे बच्चे हैं, अब इनकी परवरिश का कौन खयाल रखेगा, मुरदबासी इनामुल हक के साथ सिद्र महेक की रिपोर्ट